Hello friends, welcomes you all on M Igniter. Today I am going to discuss another aspects of arc welding defects. Last के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ आर्क वेल्डिंग defects के अंतर्गत वेल्डिंग defects के इंट्रोडक्शन को डिस्कस किया था। साथ ही साथ defects के डेफिनेशन तथा इसके इफ़ेक्ट्स को मैंने डिस्कस किया था आप लोगों के साथ कि वेल्डिंग defects का वेल्डेड जॉब पे क्या प्रभाव पड़ता है, ये सारा हम लोगों ने बताया था, डिस्कस किया था। लेकिन now in this video I am going to discuss with you why defects are get into the joints, यानी कि जो defects है वो जॉइंट्स में क्यों आता है, what is the reason behind it. हम लोग इस वीडियो के माध्यम से रीजन ढूँढने की कोशिश करेंगे कि वो कौन कौन सा रीजन है जिसकी वजह से वेल्डेड पार्ट में या फिर weld बीड में defects आता है, है ना। तो वो मैं यहाँ पे लिख रखा हूँ, आप लोग एक एक करके मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करूँगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिख रखा है रीजन फॉर weld defects, यानी कि weld डिफेक्ट के क्या क्या रीजन हो सकते हैं ये मैंने यहाँ पे लिखा है, कारण, है ना। तो आते हैं ये रीजन हम लोग देखेंगे, रीजन फॉर weld defect. तो सबसे पहला रीजन है और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन जो है वो ये है इनकम्प्लीट वेल्डिंग पैरामीटर, यानी कि वेल्डिंग का जो पैरामीटर है वो इनकम्प्लीट है, है ना। तो इनकम्प्लीट यानी कि सॉरी इनकरेक्ट वेल्डिंग पैरामीटर, यानी कि वेल्डिंग जो पैरामीटर वो करेक्ट नहीं है, इनकरेक्ट वेल्डिंग पैरामीटर। अब अगर हम लोग बात करें कि वेल्डिंग पैरामीटर क्या होता है, तो सब सिंपली मैं एक एग्जांपल लेता हूं एस एम ए डब्ल्यू का। एस एम ए डब्ल्यू, आप लोग सभी लोग एस एम ए डब्ल्यू से परिचित होंगे, सील्डेड मेटल आर्क वेल्डिंग। अगर इसकी पैरामीटर की बात करें तो पैरामीटर के अंतर्गत हमें क्या क्या देखना पड़ेगा एस एम ए डब्ल्यू में। सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा इलेक्ट्रोड, इलेक्ट्रोड का डायमीटर देखना होगा। दूसरा मेटल थिकनेस हो सकता है। थर्ड करंट सेटिंग। ये ये तीन चीज तो आ, मान लीजिए कि ये इनिशियल है, इसमें आप लोगों को देखना होगा। सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे कि मेटल का थिकनेस देखेंगे, मेटल के थिकनेस के आधार पे आप लोग इलेक्ट्रोड का सिलेक्शन करेंगे और इलेक्ट्रोड सिलेक्शन के आधार पे आप लोग करंट की सेटिंग करेंगे। अगर मान लीजिए कि आप लोगों ने इलेक्ट्रोड सेलेक्ट किया और उसके आधार पे करंट सेटिंग नहीं किया तो पैरामीटर गड़बड़ हो गया। आप लोगों ने मेटल का देखा, मेटल का थिकनेस देखा और उसके आधार पर इलेक्ट्रोड को का सही सिलेक्शन नहीं किया तो भी पैरामीटर गलत हो गया। तो ये सारा ये जितने जो ये इनिशियल पैरामीटर्स हैं इन एस एम ए डब्ल्यू के लिए, ये हम लोगों को करेक्ट रखना है। तो जैसे मान लीजिए कि जनरली हम लोग 3.15 मिलीमीटर का अगर इलेक्ट्रोड यूज कर रहे हैं तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, थंब रूल यूज करके 120 के करीब हम लोग या 110 से 120 एम्पियर हम लोग करंट रखते हैं। अब हम लोग वहाँ पे 110 120 एम्पियर ना रख के हम लोग 40 से 40 एम्पियर रख लेते हैं या फिर 50 एम्पियर रख लेते हैं। तो ये क्या हुआ कि इनकरेक्ट पैरामीटर हो गया दोस्तों। तो ये पैरामीटर होता है, अगर ये पैरामीटर गलत हो गया तो इस वजह से भी कई सारी weld defects आ सकती हैं। तो पहला तो ये हो गया। सेकंड में आते हैं कि दूसरा है wrong selection of filler metal. Filler metal का रॉन्ग सिलेक्शन। अब रॉन्ग सिलेक्शन का क्या मतलब हुआ दोस्तों, जैसे कि हम लोग फिलर मेटल में हम लोग को ये देखना रहता है कि जो बेस मेटल का, बेस मेटल का जो, बेस मेटल के अंदर जो एलिमेंट्स है, एलोइंग एलिमेंट्स, वो same alloying elements filler rod में होना चाहिए। यानी कि जैसे मान लीजिए कि बेस मेटल में मेटल जैसे है कोई, इसके अंदर मान लीजिए कार्बन टू परसेंट है, है ना, आ, आयरन जो है वो आपका एफई आयरन जो है वो मान लीजिए कि सत्तर परसेंट है, इसी तरह से मैग्नीज है कुछ परसेंट, मान लीजिए दो परसेंट है। तो इसी तरह से अगर हम लोग फिलर मेटल की बात करें तो फिलर मेटल के अंदर भी ये वाला जो एलोइंग एलिमेंट्स है ये सेम होना चाहिए। इसमें भी हमारा कार्बन दो परसेंट होना चाहिए, एफई फिलर मेटल के अंदर भी एफई हमारा यानी कि आयरन जो होना चाहिए वो सत्तर परसेंट होना चाहिए और मैग्नीज दो परसेंट होना चाहिए, और जो भी एलोइंग एलिमेंट्स है इस बेस मेटल के अंदर वो सारा का सारा एलोइंग एलिमेंट्स फिलर मेटल में भी और होना चाहिए, साथ ही साथ समान मात्रा में होना चाहिए, यानी कि दोनों का परसेंटेज बराबर होना चाहिए। तो इसलिए ये बोला जाता है wrong selection of filler metal. अगर मान लीजिए कि आप किसी दो परसेंट वाले कार्बन कोई एक आपके पास स्टील है, स्टील वेल्डिंग कर रहे हैं, उसमें मान लीजिए कि दो परसेंट कार्बन मिला हुआ है और आपने क्या किया कि फिलर जो रॉड लिया उसमें कार्बन परसेंट है जीरो पॉइंट फाइव परसेंट। अगर इससे करते हैं आपको, आप इस मेटल को, तो चूंकि कार्बन बहुत कम है कार्बन परसेंटेज, तब क्या करेगा कि इसमें वेल्डिंग defects होगा दोस्तों। तो इसीलिए बोला जाएगा wrong selection of filler metal can be causes of welding defects. Okay, तो ये दूसरा हो गया। थर्ड आ जाते हैं यूजिंग रॉन्ग वेल्डिंग प्रोसीजर। अब ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर, अगर प्रोसीजर आप लोग रॉन्ग यूज कर रहे हैं, जैसे आप लोगों को पता होना चाहिए कि जैसे हम लोग देखते हैं अगर प्रोसीजर की बात करें तो इसमें सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि वेल्डिंग कैसे करना है, वेल्डिंग के पहले क्या करना है, वेल्डिंग के दौरान क्या करना है और वेल्डिंग के बाद क्या करना है, यानी कि प्री वेल्डिंग, ड्यूरिंग वेल्डिंग और पोस्ट वेल्डिंग सारा हम लोग को ध्यान देना होगा। तो तो आइए हम लोग एक एक करके प्री वेल्डिंग, पोस्ट वेल्डिंग और ड्यूरिंग वेल्डिंग को सबसे पहले समझ लेते हैं कि प्री वेल्डिंग में हम लोगों को क्या ध्यान देना है, पोस्ट वेल्डिंग में हमें क्या ध्यान देना है और ड्यूरिंग वेल्डिंग में हमें क्या ध्यान देना है दोस्तों। तो ये देखिए मैंने लिख रखा है कि प्री वेल्डिंग के अंदर, यानी प्री वेल्डिंग यानी कि वेल्डिंग करने से पहले, पोस्ट यानी कि वेल्डिंग करने के बाद, और ड्यूरिंग वेल्डिंग यानी कि वेल्डिंग के दौरान हमें किस बातों पे ध्यान देना है, वो चीज़ मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। तो वेल्डिंग करने से पहले यानी कि प्री वेल्डिंग में सबसे पहले हमें सरफेस क्लीनिंग को के ऊपर ध्यान देना है कि जो जॉब हम लोग ज्वाइंट करने जा रहे हैं वो क्लीन है या नहीं। दूसरा चीज़ एम्पियर सेटिंग, कि जितना इलेक्ट्रोड के आधार पे हमारा एम्पियर की सेटिंग की जा रही है या नहीं। उसके बाद इलेक्ट्रोड का साइज, इलेक्ट्रोड का साइज मेटल के आधार पे है या नहीं, मेटल के थिकनेस के आधार पे। उसके बाद एज प्रिपरेशन, मेटल के थिकनेस के अकॉर्डिंग एज का प्रिपरेशन किया गया है कि नहीं। उसके बाद क्लैंपिंग मेथड, इसमें क्लैंपिंग मेथड भी देखना होगा कि अगर हम लोग मान लीजिए कोई जॉब है उसको हम लोग वेल्डिंग कर देते हैं तो उसके में डिस्टोर्शन आएगा, तो डिस्टोर्शन को रिमूव करने के लिए हम लोग क्लैंपिंग मेथड यूज करते हैं। तो हमें ये भी देखना होगा कि वेल्डिंग करने के बाद कहीं इसमें डिस्टोर्शन तो नहीं आ जाएगा। तो अगर डिस्टोर्शन आता है तो हमें कहाँ क्लैंपिंग करना चाहिए और कहाँ नहीं करना चाहिए, इसके ऊपर भी ध्यान देना चाहिए। तो ये सारे एस्पेक्ट्स हैं जो कि वेल्डिंग करने से पहले हम लोग को ध्यान देना रहता है दोस्तों। अब आते हैं पोस्ट वेल्डिंग, यानी कि वेल्डिंग करने के बाद हम लोग जब वेल्डिंग कर लेते हैं, when we have completed a welding, then we have to consider the two things, first cleaning and second one is solidification method. तो क्लीनिंग मतलब कि वहीं अगर एस एम ए डब्ल्यू की बात करें तो वेल्डिंग करने के बाद अगर हम लोग देखते हैं तो उसके ऊपर स्लैग्स वगैरह या फिर जम जाते हैं या फिर उसके ऊपर स्पैटर्स होते हैं तो उसको साफ कर दिया जाता है। दूसरा सॉलिडिफिकेशन मेथड, सॉलिडिफिकेशन मेथड में हम लोग को ये देखना है कि मेटल को वेल्डिंग करने के बाद हम रूम टेम्परेचर पे उसको सॉलिडिफाई होने दें, जो वेल्ड बीड होता है उसको रूम टेम्परेचर पे सॉलिडिफाई होने दें या फिर उसको किसी सैंड के अंदर डाल दें, क्योंकि सॉलिडिफिकेशन कई कई जो नॉर्मली मेटल होता है जैसे माइल्ड स्टील वगैरह, इसको हम लोग क्या करते हैं ये रूम टेम्परेचर पे सॉलिडिफाई करते हैं, यानी वेल्डिंग करने के बाद उसको छोड़ देते हैं ऐसे ही ठंडा होने के लिए। लेकिन कोई कोई ऐसा मेटल होता है जिसको हम लोग को रिक्वायर्ड रहता है कि उसको हम लोग बालू के अंदर उसको रखना पड़ता है ठंडा होने के लिए, जिससे क्या होता है कि वो ठंडा होता है और फिर उसके अंदर क्रैक्स वगैरह नहीं होता है। तो उस चीज़ को भी हमें ध्यान देना होता है पोस्ट वेल्डिंग दोस्तों। अब आते हैं ड्यूरिंग वेल्डिंग। तो ड्यूरिंग वेल्डिंग में सबसे इंपॉर्टेंट जो थिंग्स है वो ये है कि हम सबसे पहले हमें इलेक्ट्रोड एंगल के बारे में ध्यान देना पड़ता है कि हमें जब वेल्डिंग हम लोग करते हैं तो उस दौरान हमारा जो इलेक्ट्रोड का एंगल है वो करेक्ट होना चाहिए, है ना, इलेक्ट्रोड एंगल करेक्ट होना चाहिए। साथ ही साथ वेल्डिंग स्पीड, जैसे मान लीजिए हम लोग वेल्डिंग कर रहे हैं तो ये हाथ का स्पीड जो है वो भी करेक्ट होना चाहिए। कम हो गया तो भी दिक्कत होगा, ज़्यादा होगा तो भी दिक्कत होगा, इससे भी प्रॉब्लम होगा। उसके बाद आर्क लेंथ, आर्क लेंथ पे भी हमें ध्यान रखना है कि कब हमें शॉर्ट आर्क लेंथ यूज करना है, कब हमें नॉर्मल आर्क लेंथ यूज करना है और कब हमें लॉन्ग आर्क लेंथ यूज करना है। तो ये सारे दोस्तों प्रोसीजर में आते हैं। और यहीं अगर मान लीजिए कि यहीं कह रहा है तीसरा पॉइंट्स की यूजिंग रॉन्ग वेल्डिंग प्रोसीजर, अगर मान लीजिए कि यहीं आप लोगों ने इस प्रोसीजर को गलत यूज कर लिया, वेल्डिंग के दौरान आप लोगों ने इलेक्ट्रोड का एंगल सही नहीं रखा, आर्क लेंथ को सही नहीं रखा, है ना, उसके बाद आप लोगों ने एम्पियर सेट नहीं करा, सही रखा किया, इलेक्ट्रोड का साइज सही सिलेक्शन नहीं किया, तो क्या हो सकता है कि इससे क्या हो सकता है कि ये एक डिफेक्ट्स का कारण बन सकता है, वेल्डिंग defects का कारण बन सकता है दोस्तों। तो रॉन्ग वेल्डिंग प्रोसीजर बहुत ही बड़ा एक पॉइंट है जो कि वेल्डिंग defects का कारण बन सकता है और इस प्रोसीजर के अंदर हमें ये सब चीज़ें ध्यान देना है। उसके साथ साथ जैसा कि आप लोग पता है कि इसके अलावा भी हमें ध्यान देना रहता है वेल्डिंग के दौरान कि जैसे मान लीजिए कि हम लोग वेल्डिंग कर रहे हैं और कोई सिंगल भी बट ज्वाइंट है, तो इसमें हमें ये ध्यान देना होगा कि रूट रन में हमें मतलब कि कौन सा लेंथ रखना, आर्क लेंथ रखना है और फिर फाइनल जब बीट बनाएंगे तब हमें कौन सा आर्क लेंथ रखना है, है ना, ये सब ध्यान देना होगा दोस्तों। तो इस तरह से अगर हम लोग इसको ध्यान देते हैं तो we can minimise the weld defects. Okay, so wrong using wrong welding procedure के अंदर यही होता है, वेल्डिंग प्रोसीजर में यही हम लोग देखते हैं और अगर इसी के अकॉर्डिंग हम लोग वर्क नहीं करते हैं तो फिर हमारा हमारे वेल्डिंग weld बीट के अंदर defects आने का चांस रहता है दोस्तों। प्रोसीजर अब फोर्थ आते हैं इनकरेक्ट एज प्रिपरेशन। आप लोग जैसा कि जैसा कि मैं आप लोग को बताया था, एज प्रिपरेशन ज़्यादातर हम लोग पाँच मिलीमीटर मिलीमीटर के बाद ही करते हैं, है ना। तो पाँच पाँच मिलीमीटर के बाद करते हैं तो उसमें ये देखना होगा कि मेटल का थिकनेस कितना है। मान लीजिए मेटल का थिकनेस दस मिलीमीटर है तो वहाँ पे हम लोग सिंगल भी बनाएंगे। मान लीजिए मेटल का थिकनेस पच्चीस मिलीमीटर से ज़्यादा है तो वहाँ पे हम लोग डबल भी बनाएंगे, है ना। तो इस तरह से हम लोग को देखना होगा, एज प्रिपरेशन पे भी ध्यान देना होगा कि कहाँ हमें डबल भी बनाना है, कहाँ हमें सिंगल भी बनाना है, कहाँ हमें बेवल बनाना है, कहाँ हमें कहाँ पे हमें इन पैंतालीस डिग्री इंक्लूडेड मतलब कि नब्बे डिग्री इंक्लूडेड एंगल रखना है, कहाँ पे साठ डिग्री रखना है। ये सारा का सारा एज प्रिपरेशन में we have to इस सबको देखना होगा, ठीक है। तो अगर इस सबको देखते हैं, अगर इन सबको नहीं देखते हैं और इस सबको करेक्ट पैरामीटर पे हम लोग नहीं रख के प्रिपरेशन करते हैं तो तो वेल्ड डिफेक्ट का ये भी एक कारण हो सकता है। ओके, ये भी रीजन हो सकता है। फिफ्थ नंबर है अब अनस्किल्ड वेल्डर, ये लास्ट है। अब मान लीजिए कि ये सारा आपने सही कर रखा है, आपने पैरामीटर भी सेट सही किया, सिलेक्शन फिलर मेटल का भी सही है, आपने प्रोसीजर भी सही किया है, सही प्रोसीजर प्रोसीजर आपने यूज किया, आपका पेनिट आपका जो प्रिपरेशन एज प्रिपरेशन वो भी सही है according to the thickness of metal, फिर भी अगर मान लीजिए कि डिफेक्ट्स आता है तो इट्स ये जो होता है वो अनस्किल्ड वेल्डर के कारण होता है। अगर मान लीजिए कि वेल्डर अनस्किल्ड है तो उस स्थिति में भी आप सारा पैरामीटर, ये सारा का सारा रीजन आप सही भी कर देते हैं एक से लेकर के चार तक, उसके बाद भी अगर मान लीजिए डिफेक्ट्स आता है तो वो वेल्डर के ऊपर जाता है और वेल्डर वो अनस्किल्ड बोला जाता है दोस्तों, ठीक है। तो ये आप लोगों के सामने मैंने पाँच रीजन रखा, इसी पाँच रीजन की वजह से आर्क वेल्डिंग में जो आर्क वेल्डिंग defects होता है वो होता है इसी रीजन, इसी इसी पॉइंट की वजह से। तो इस पे हम लोगों को वेल्डिंग करने से पहले ध्यान देना होता है और ये यदि हम लोग इन सारे पॉइंट्स को ध्यान दे करके वेल्डिंग करते हैं तो हम लोग डिफेक्ट फ्री वेल्ड हम लोग पाते हैं और जो कि हमें बहुत ही ज़्यादा आगे चल के हमारे लिए ये फ़ायदेमंद होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट के वीडियो में आप लोगों को मैं टाइप्स ऑफ defects बताऊंगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video.